सुबह दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूँ आप सबके सामने। आज इनकी कुंडली लेकर के आया हूँ, इनका नाम है तरुण। ये हैं एक मई 1980, पाँच मई, पाँच बज के इकतालीस मिनट, शिमला हिमाचल प्रदेश की ये कुंडली। और कृष्ण पक्ष के प्रतिपदा के जो चंद्रमा होते हैं वो शुक्ल पक्ष के प्रतिपदा के चंद्रमा से ज्यादा अच्छे होते हैं। मतलब इस मामले में कि वो ज्यादा अच्छे होते हैं, मतलब किस मामले में? मतलब हमेशा यात्रा के मामले में हो, दवाई खाने के मामले में हो, आ, किसी भी अच्छे काम के लिए आप कृष्ण पक्ष के प्रतिपदा के चंद्रमा का चयन कर सकते हैं और ये शुभ ग्रह भी होते हैं। सवाल वही सामान्यतया बेटी है बेटा होगा कि नहीं, धन खर्च ज्यादा होता है। ये कार्यक्रम मैं जो बना रहा हूं, जो लोग पहली बार देख रहे हैं उन लोगों को बता दूं, इस कार्यक्रम में मैं सिर्फ और सिर्फ आपके सवालों का उत्तर ही देता हूं, विश्लेषण नहीं करता। मेरे विश्लेषण के कार्यक्रम अगर देखने हैं तो आप जा करके विश्लेषण जन्म कुंडली का नाम का playlist बना हुआ है, आप उसमें देख सकते हैं, जो एक एक घंटे के क्रमशः बने हुए हैं। ये कुंडली में चंद्रमा बन गए कृष्ण पक्ष के प्रतिपदा के शुभग्रह बने और चंद्रमा बैठे हैं तुला राशि के। इस कुंडली में वो केंद्र के अधिपति होकर के केंद्र में बैठे शुभग्रह हुए। तुला राशि के ऊपर से अभी शनि की ढैया चल रही है। बजरंगबली के हनुमान चालीसा का पाठ जरूर कर लेना चाहिए और शाम को दर्शन भी अवश्य ही कर लेना चाहिए। दूसरी बात, यहाँ पे आप जरा गौर करिए, पंचम भाव पे देखते हैं, सीधा पंचम भाव पे आते हैं। यहाँ पे सूर्य जो होते हैं वो उच्च के होकर के बैठे हैं, मतलब शिक्षा व्यक्ति की अच्छी है क्योंकि इस भाव के अधिपति और इसके कारक यहीं बैठे हैं और इस भाव के अधिपति पे उनकी नवी दृष्टि है। गुरु ने अपनी नवी दृष्टि से सूर्य और बुध दोनों को देखा है तो व्यक्ति का प्रभाव अच्छा रहता है, मतलब व्यक्ति काम अच्छा करे। पर एक बात जो कि समझने वाली है कि इनकी कुंडली में धन भाव के अधिपति धन भाव में बैठे, लाभ में और धन के कारक गुरु के ऊपर जरा ध्यान से समझना, ये बात बड़ी गंभीर है। व्यय भाव के अधिपति और भाग्य भाव के अधिपति ध्यान से, बारहवें भाव के अधिपति और धन भाव के अधिपति, चाहे वो बुध बनते हो चाहे वो गुरु बनते हो, यही दोनों बनेंगे। अगर पापक ग्रह के संपर्क में आ जाएं तो निसंदेह वो पापक परिणाम देने लगते हैं। यह सूत्र है। बारहवें और नवम भाव के अधिपति गुरु शनि मंगल राहु-केतु के संपर्क में है और गौर करिए तो इस कुंडली के लिए शनि भी अच्छे नहीं होते, राहु तो अच्छे होते ही नहीं है। मंगल इस कुंडली के लिए लग्नेश होने के साथ साथ अष्टमेश है, लेकिन केंद्र और त्रिकोण में बैठे होने के कारण इनका पापक प्रभाव कमजोर हो जाएगा और ये अच्छे परिणाम देने वाले हो जाएंगे। मतलब mangalkidasha, गुरु और मंगल का शिक्षक योग, गुरु बुध सूर्य का देखना, ये शिक्षक और banking और दवाइयां या मैनेजमेंट, MBA आदि के क्षेत्र में और किसी भी चीज को मैनेज करना या बैलेंस करना व्यक्ति को बहुत अच्छे तरीके से आता है। इस कुंडली में धन योग की स्थिति कैसी है?
dhanbhav के अधिपति dhanbhav में 29 डिग्री के कमजोर इस वजह से, और मृगशिरा नक्षत्र में जिसके अधिपति मंगल जो हैं वो जन्म कुंडली में शनि और मंगल राहु के साथ बैठ करके व्यक्ति को तिकड़मबाज या मेहनत करने के बाद धन उगाही करा रहे हैं। या व्यक्ति की कुंडली में दशम स्थान के अधिपति शत्रु की राशि में बैठे हैं, लेकिन इसका डिस्पोजिटर प्लेनेट प्लेनेट जो सूर्य है वो उच्च का है, इसका मतलब मेहनत करने के बाद व्यक्ति का carrier जरूर ही पटरी पे आ जाए। लाभ भाव के अधिपति शनि बनते हैं, लाभ भाव को देख रहे हैं तो व्यक्ति को तिकड़म भिड़ाना होगा, दिमाग लगाना होगा। और एक बात बड़ी अद्भुत बताऊं तो यहाँ पे भाग्य भाव के अधिपति शनि के साथ बैठे हैं, ध्यान से, भाग्य भाव के अधिपति शनि के साथ बैठे हैं, लाभेश के साथ बैठे हैं, व्यक्ति को रिजर्व नेचर का बना देते हैं। व्यक्ति अपनी संपूर्ण ऊर्जा का अभी तक इस्तेमाल कर ही नहीं पाया है। और दूसरी बात कि व्यक्ति का जन्म जो हुआ है वो भरणी नक्षत्र में हुआ है, भरणी नक्षत्र के दूसरे चरण में। अब जरा गौर करिए तो भरणी नक्षत्र के दूसरे चरण के अधिपति होते हैं चंद्रमा, लग्न के अधिपति बने मंगल और शुक्र बन गए नक्षत्र के अधिपति। ध्यान से मेरी तरफ देखिए, भरणी नक्षत्र शुक्र का नक्षत्र, लग्न बना मेष का तो मंगल बन गए, और भरणी नक्षत्र के दूसरे चरण के अधिपति बन कौन बन गए? चंद्रमा। तो चंद्रमा और शुक्र एक दूसरे के लिए महान कष्टकारी हो जाते हैं, मतलब एक दूसरे के लिए बड़े अच्छे नहीं होते। मंगल और शुक्र दोनों एक दूसरे के लिए समता का संबंध रखने वाले बनते हैं। इसका मतलब है कि मंगल और शुक्र का संबंध जब भी इस कुंडली में आए या मंगल और शुक्र की दशा जातक के लिए लाभदायक सिद्ध हो सकती है, धन के लिए, लाभ के लिए, व्यक्तित्व के लिए, स्वास्थ्य के लिए और किसी भी तरीके से आप इसको जैसे भी लेना चाहें। दूसरे नंबर पे, लेकिन चंद्रमा की दशा जब भी आएगी तो गौर करिए, यहां पे चंद्रमा शुभग्रह हुआ है और शनि की दृष्टि पड़ रही है जो कि एकादशवें भाव के अधिपति हैं, उस पे केतु का प्रभाव है, केंद्र के अधिपति होकर के केंद्र में बैठे हैं लेकिन नीच की राशि की तरफ बढ़ रहे हैं और सूर्य और बुध से देखे जा रहे हैं। बुध कौन है? इस कुंडली का तृतीय और रोग का अधिपति। इस वजह से जब भी चंद्रमा की दशा आएगी तो व्यक्ति को रोगी बना देगी, या फिर हो सकता है कि चंद्रमा की दशा में व्यक्ति का मन बहुत ज्यादा अशांत रहने लगे। अभी दशा बुध की चल रही है, लेकिन इस कुंडली में बुध भी बहुत अच्छे नहीं होते क्योंकि वो ती, तीसरे और छठे भाव के अधिपति होते हैं। trikbhav के अधिपति की दशा चले और लग्न में जब जाकर के बैठ जाए तो व्यक्ति को मेहनत करना पड़े, मशक्कत बढ़ जाए, कंपटीशन बढ़ जाता है, बहुत ज्यादा घीसना पड़ता है शनि की तरह। याद करिए, जब पंचम और छठे भाव के अधिपति शनि बनते हैं तो वो क्या करते हैं? घसीटवाते हैं। ठीक उसी तरीके से छठे भाव के अधिपति लग्न में उच्चस्थ होकर के बैठे हैं पंचम भाव के अधिपति के साथ, ये कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं पंचम भाव के फल को भी कमजोर करेंगे और pratiyogita व्यक्ति के जीवन में डालेंगे। हालाँकि व्यक्ति का शिक्षा भाव कमजोर नहीं है, लेकिन उस पर पापक ग्रहों के प्रभाव से व्यक्ति को hotelindustry, तकनीक का क्षेत्र, टेक्नोलॉजी का ज्ञान, नेटवर्क और नेटवर्क से संबंधित और marketing का काम बहुत अच्छे तरीके से, या केमिकल या केमिकल इंडस्ट्री में भी व्यक्ति को काम मिल सकता है। अपना काम अगर करना चाहे तो व्यक्ति बिल्कुल कर सकता है, क्योंकि गुरु के साथ दशम भाव के अधिपति बैठे हैं, तो व्यक्ति स्वतंत्र व्यवसाय या अपने गले का मालिक बन सकता है, क्योंकि वो गुरु है, वो किसी को तो ज्ञान ही देगा या किसी को ऑर्डर ही देगा, वो तो स्वयं फॉलो करेगा नहीं। लेकिन वो दशम भाव के अधिपति जो बनते हैं वो दास होते हैं, इस वजह से आरंभ में वो दासत्व स्वीकार करना पड़ता है, व्यक्ति को प्राइवेट नौकरी या फिर किसी के अंडर में काम करना पड़ता है। लेकिन अभी बुध की दशा है तो व्यक्ति को अभी अनुभव प्राप्त करने की आवश्यकता है। दूसरी बात है कि जन्म कुंडली में शनि भी होते हैं, वो मंगल और राहु, शनि मंगल राहु केतु और गुरु, यहाँ पे देर से ही सही पर एक पुत्र संतति का योग भी प्राप्त होते देख रहा हूं, जो कि बुध के बाद केतु की दशा में शायद प्राप्त हो जाए। दूसरी बात बता दूँ, हालाँकि एक बात और भी कहूँगा इस कुंडली के लिए कि डी सेवन चार्ट जो मैं कुंडली का देख रहा हूँ, वहाँ पे आ, स्त्री संतति के प्राप्त होने का योग ही ज्यादा देख रहा हूँ। इस वजह से इस बात के लिए आपको पत्नी की कुंडली भी देखनी चाहिए। और आपकी कुंडली के हिसाब से अगर शुक्र को देखते हैं तो शुक्र है 29 डिग्री का, वो कमजोर हुआ बैठा है। शुक्र होता है वीर्य, और गुरु जो है वो शनि मंगल राहु केतु के प्रभाव में होने के कारण उनका जो पुत्र संतति पैदा करने का जो प्रभाव है वो कमजोर हो रहा है या कमजोरी को प्राप्त कर रहा है। तो वीर्य पहले ही कमजोर पड़ा, तो अगर वीर्य की कमजोरी हो जाती है या जो लोग मैथुन ज्यादा करते हैं उनको स्त्री संतति ही पहली बार में होती है। कई बार ये बातें देखने में आती हैं। इस वजह से मैथुन नहीं करना चाहिए और इस वजह से अपने ब्रह्मचर्य के व्रत का पालन भी करना चाहिए। जो व्यक्ति अमावस्या और प्रतिपदा, अमावस्या या पूर्णिमा को अपनी पत्नी के साथ संसर्ग करता है, उसको दोष लगता है, पाप लगता है और साथ ही साथ उस दौरान का जो गर्भ ठहरता है वो कष्टदायक होता है। ये बात हमेशा याद रखिएगा। तो ये मैं यहाँ पे सूर्य के उच्च के होने का प्रभाव और गुरु के सूर्य को देख लेने से व्यक्ति का नैतिक तत्व और नैतिक तत्वों का जो मोरल वैल्यू है वो व्यक्ति का बहुत ही ज्यादा सुदृढ़ है और मजबूत है। उसमें किसी भी तरीके की व्यक्ति भगवान का भक्त हो, भगवान की पूजा करे, आराधना करे, लेकिन ये बहुत ज्यादा ही रिजर्व नेचर का होना अपने काम में और धुन के धनी होते हैं, जो लग जाए सो लग जाए, क्योंकि ये मेष लग्न है ना, और अधैर्यशीलता का प्रभाव देता है, कानूनबाज होता है, बहुत ज्यादा ज्ञान अपने आप को ले लेगा, मैं ये जानता हूं, मैं ये जानता हूं, भले जाने ना, पर ऐसी कई बार चीजें देखने को मिल जाती हैं। आप अगर अपनी कुंडली में दशमांश कुंडली को देखते हैं तो यहाँ भी सूर्य लग्न में यहाँ नवमांश कुंडली में भी सूर्य लग्न में और लग्न कुंडली में भी सूर्य लग्न में, इसका मतलब है कि व्यक्ति के ऊपर ईगोइस्टिक नेचर को के हावी होने का प्रभाव दिखता है। तो आप कम से कम, हालाँकि पौरुषत्व कमजोर नहीं है क्योंकि वो हर जगह अच्छे बैठे हैं, केंद्र में बैठे हैं, तो व्यक्ति को चिंता करने वाला, मशक्कत करने वाला, हमेशा ही कुछ ना कुछ सोचने वाला, नेत्र का रोगी, क्योंकि चतुर्थ भाव के जो अधिपति हैं उस पे सूर्य की जब दृष्टि पड़ जाती है या बुध जो रोगेश होकर के इसको देखेंगे तो नेत्रों की समस्या या माता से कष्ट या माता को कई बार कष्ट मिलते देखा जाता है। वस्तुतः चतुर्थ स्थान के अधिपति से केंद्र में अगर चतुर्थेश बैठे हो तो खराब नहीं होगा, क्योंकि इसके ठीक आगे अगर शनि मंगल राहु केतु और गुरु अष्टम भाव के या बारहवें भाव के या छठे भाव के अधिपति होकर के बैठेंगे तो कहीं ना कहीं इस भाव को कमजोरी मिलेगी, क्योंकि इसके आगे के भाव में शनि मंगल राहु केतु प्रभाव में हैं। मंगल या गुरु, ध्यान से समझिएगा, अगर जन्म कुंडली के मंगल लग्न और अष्टम के अधिपति होकर के जहाँ भी बैठेंगे वहाँ अगर शुभ ग्रह के साथ बैठेंगे तो उनके पापक प्रभाव में कमजोरी आएगी और उनके शुभता के लक्षण में और भी ज्यादा वृद्धि होगी। इसका मतलब है कि अगर यहाँ पे शुक्र और सूर्य एक साथ बैठ रहे हैं और गुरु और शनि का यहाँ पे बैठना हो रहा है तो निसंदेह दाम्पत्य तो ठीक है, दाम्पत्य में कोई समस्या नहीं है। और मैं जहाँ तक देख रहा हूं तो नवमांश कुंडली कमजोर भी नहीं है, क्योंकि गुरु यहाँ पे उच्चाभिलाषी हो रहे हैं और यहाँ चतुर्थ दशम भाव के अधिपति बुध, चंद्रमा और मंगल एक साथ बैठ रहे हैं, खराब नहीं है। हालाँकि पेट की समस्या तो पत्नी को भी देख रहा हूं, वहाँ पे पेट की समस्या पत्नी के भी पेट में समस्या कहीं ना कहीं जरूर होगी, क्योंकि मंगल के साथ दशम भाव के अधिपति बैठ रहे हैं या सप्तम भाव के अधिपति गुरु जो है वो शत्रु की राशि में बैठे हैं, या पंचम भाव के अधिपति जो शनि है वो जन्म कुंडली में गुरु से देखे जा रहे हैं, जो कि सप्तम भाव के अधिपति होने के साथ साथ थोड़े से ठीक है, थोड़े कमजोर भी हैं। लेकिन चंद्रमा और मंगल और बुध के यहाँ बैठ जाने से ये एक अच्छी स्थिति बन रही है, जहाँ पे आपकी कुंडली में राहु अष्टम का कई बार व्यक्ति के पत्नी को भी चिंतनशील या चिंता करने वाला या बहुत ज्यादा विचार करने वाला, बहुत ज्यादा हठी, जिद्दी, दुराग्रही और कई बार बहुत आ, अलग तरीके के, हालाँकि वो कई बार इसको दिखाए भी नहीं कि वो ऐसी है, क्योंकि उसको इस बात का एहसास कराना होता है कि मैं एक अच्छा हूं, मैं एक अच्छी महिला हूं। इसका दबाव उसके ऊपर हमेशा ही काम करता है। इस वजह से कई बार व्यक्ति जो होता है वो चीजों को छुपा जाता है और अपना वास्तविक नेचर जो है वो कई बार फ्लो नहीं कर पाता है। ये बहुत ही तार्किक बात है। दशमांश कुंडली में लग्न में सूर्य और मंगल का फर्नीचर और लकड़ियों का कारोबार भी आप पर कर सकते हैं। शनि आपकी कुंडली में जो बैठे हैं वो उत्तरा फाल्गुनी के बैठे हैं और ऐसी स्थिति में कि जन्म कुंडली के आधार पर मैं जो कहूँगा उसमें आप सबसे बढ़िया फलों का कारोबार, दवाइयों का कारोबार, फर्नीचर का कारोबार, ऊनी कपड़े और रुई, साथ ही साथ फल या खट्टे फल, शहद आदि, या फिर दवाई या रासायनिक चीजों का कारोबार आप कर सकते हैं। फर्नीचर सबसे बढ़िया रहेगा, जलावनी लकड़ी या फिर फर्नीचर का कारोबार जो भी होता है आप देख लेना उसमें से। दूसरी बात कहता हूं, आपकी कुंडली में मैंने नक्षत्र स्पष्ट करा, लग्न के नक्षत्र और नक्षत्र के चरण के अधिपति। आपकी कुंडली में ये मेष लग्न की कुंडली के लिए भाग्य भाव के अधिपति गुरु अगर त्रित्रिकोण में या त्रित्रिकोण में बैठे हैं, अगर यहाँ बैठे होते या यहाँ बैठे होते, वो कमजोर इसलिए हो रहे हैं क्योंकि उस पर पापक ग्रहों का असर ज्यादा है।
और आपकी कुंडली में सूर्य ने चंद्रमा को देखा है जो कि चतुर्थ स्थान के अधिपति हैं, इस वजह से माता को पेट का रोगी भी बनाते हैं। और व्यक्ति को नेचर वाइज थोड़ा सा कुंठित, कमजोर या कई बार अनिर्णय की स्थिति में जाना, गलत तरीके से गलत लोगों के प्रभाव में आ जाना, या फिर कई बार बुद्धिमान होने के बावजूद भी ऐसी गलतियाँ कई बार कर बैठना जो कि भरोसा ही ना हो कि ये व्यक्ति भी ऐसा काम कर सकता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने देना चाहिए। इस बात का आपको हमेशा ही एहसास कराना होगा कि आप बुद्धिमान हैं, आप यशस्वी हैं, आप धर्मज्ञ हैं, धर्मनिष्ठ हैं, कर्तव्यपरायण हैं और अनुशासित भी हैं। ये बात हमेशा याद रहे, क्योंकि दशम स्थान के अधिपति धर्म कर्माधिपति योग लगा करके पंचम भाव को बस्ट और पुष्टि प्रदान कर रहे हैं, बल दे रहे हैं। धन भाव के अधिपति का धन में जाना ये थोड़ा ठीक हो रहा है क्योंकि उनकी डिग्री कमजोर है, इस वजह से वो कमजोर हो रहा है। मेष लग्न की कुंडली के लिए धन योग के बारे में मैंने चर्चा शुरू में करी थी, तो धन भाव के अधिपति धन में थोड़े कमजोर, बहुत अच्छे नहीं। यहाँ पे धन के कारक शनि मंगल राहु के प्रभाव में, इस वजह से थोड़ी सी कमजोरी। एकादशवें भाव पे शनि मंगल राहु केतु और गुरु का प्रभाव, चीजें मिलेंगी पर देर से। क्यों ऐसा? क्योंकि लग्न के अधिपति मंगल के साथ अगर शनि का संबंध बनेगा और बारहवें भाव के अधिपति का संबंध बनेगा तो अपने जन्म स्थान से दूर जाकर के व्यक्ति को काम करना चाहिए। चतुर्थ स्थान के अधिपति पे अगर पापक ग्रह का प्रभाव पड़े तो व्यक्ति को हृदय से और नेत्र से संबंधित समस्या होती है, इसका ख्याल रखना चाहिए। नेत्रों से पानी आने और कई बार दाहिने नेत्र के प्रभावित होने का कई बार प्रभाव देख रहा हूं। माता के स्वास्थ्य को लेकर के बिल्कुल सी सजग रहना चाहिए और कई बार ऐसी भी स्थितियाँ होती हैं कि व्यक्ति के जन्म के बाद से ही माता का स्वास्थ्य थोड़ा कमजोर कमजोर सा रहने लगे, तो अपने माता के स्वास्थ्य को लेकर के सजग रहिए। आपकी कुंडली में नवांश कुंडली में शुक्र और सूर्य, जहाँ सूर्य उत्तरा फाल्गुनी में और शुक्र चित्रा नक्षत्र में बैठे हैं, इस कारण से पत्नी जो होती है वो थोड़ी रोगी या रुग्ण आती है, तो इसका आपको इलाज भी कराना होगा अगर ऐसी कोई बात है तो। वैसे अगर एक बात बता दूँ तो दाम्पत्य आपकी कुंडली में गुरु और शनि के कारण एक मध्यम दाम्पत्य या फिर एक सामान्य दाम्पत्य देख रहा हूँ, मैं बहुत ज्यादा कमजोर दाम्पत्य नहीं देख रहा। चंद्रमा और मंगल भाग्य भाव में नवांश कुंडली में वृषभ राशि में उच्च के चंद्रमा बैठे हैं, यहाँ देखिए दो नंबर की राशि, और वो दशम भाव के अधिपति के साथ बैठे हैं। ऐसी स्थिति में कि अगर दशम स्थान के अधिपति के साथ चंद्रमा का संबंध बने तो ये महा अखंड साम्राज्यवादी योग बना जाता है। इसका मतलब है कि पत्नी जो है वो आपके काम में सपोर्ट कर सकती है, पत्नी के नाम पर व्यक्ति काम कर सकता है और व्यक्ति यश कीर्ति मान सम्मान पद प्रतिष्ठा के लिए थोड़ी बहुत अगर मेहनत कर दे तो उसका काम मिल जाता है। एक बात और बताता हूं, अभी आपकी कुंडली में दशा बहुत अच्छी नहीं चल रही है। इसका मतलब है कि हमें 2026 के पाँचवें महीने के बाद जो कि केतु की दशा आएगी और वो आपकी कुंडली में दो डिग्री के बैठे हैं, और इसका मतलब है कि वो आपकी कुंडली के दशमांश चार्ट में भी जो बैठे हैं वो बैठे हैं छठे भाव में। इसका मतलब है कि गुरु की दृष्टि अगर प्राप्त कर रहे हैं तो उनको कुछ लाभ जरूर मिल रहा है, और साथ ही साथ उससे चतुर्थस्थ एक शुभग्रह बैठे हैं, उससे पंचमस्थ दशमांश कुंडली में गुरु बैठे हैं और उस पर किसी पापग्रह का कोई प्रभाव नहीं है, राहु है तो चलो ठीक है। इस वजह से केतु की दशा कुछ अच्छी जा सकती है। दूसरी बात कहूँगा कि केतु का एकादशवें भाव में बैठना ग्यारह नंबर की राशि में और शनि का देखना, शनि देख रहे हैं ना सातवीं दृष्टि से, लेकिन यहाँ पे शनि जो है वो बलवान हो जाएँगे, बली होंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि दशम स्थान और एकादशवें स्थान के इनके साथ अगर पापग्रह का प्रभाव नहीं होता, लक्ष्मी योग का निर्माण हो रहा है, गौर करिए, लग्न के अधिपति और दशम के अधिपति पंचम में बैठ रहे हैं, ये कृतज्ञ बना देंगे व्यक्ति को। व्यक्ति जिसका नमक खाएगा उसको जीवन भर याद रखेगा। और सबसे बड़ी बात है कि इसके कुटुंब के साथ कभी भी बिगड़ने के पक्ष नहीं है, ये कभी भी अपने कुटुंबों को जाने नहीं देना चाहता है, सबको जोड़ करके रखना चाहता है, परिवार का सुख प्राप्त करना चाहता है, माता का सुख प्राप्त करना चाहता है, सबको इकट्ठा कर करके रखना चाहता है। कभी भी वाणी गलत ना बोले, इसकी वाणी कठोर ना हो, इसका प्रभाव अच्छा रहे, इसका चेहरा सुंदर हो, ये देखने में सुंदर हो, ये सारी चीजें। व्यक्ति 50 से 100 लोगों के बीच में अकेला ऐसा होगा जो जब बोले तो लोग इसको सुनने लगे। पर फिर भी अभी भी वास्तव में देखें तो इसने अपने अपने सद्गुणों को अभी भी विकसित नहीं करे हैं। इसका मतलब है कि अभी कुछ ना कुछ बाकी है जो आपने खुद को पहचाना नहीं है। अगर अभी तक carrier कमजोर हो रहा है या अभी तक carrier को सही दिशा या एक डायरेक्शन नहीं मिला, इसका मतलब है कि निस्संदेह आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है और कम से कम बजरंगबली की आराधना और सूर्य को अर्घ अवश्य ही देने का काम करना चाहिए। साथ ही साथ अभी जो 3 4 5 साल का वक्त देख रहा हूं क्रमशः अभी पांच दो हजार पच्चीस तक, तो अगर हो सके तो इस दौरान किसी को जोड़ करके या किसी के साथ जोड़ करके अनुभव प्राप्त करिए, क्योंकि बुध आपकी कुंडली में जो बैठे हुए हैं वो डिग्री में, अगर मैं जो देख रहा हूं उसके आधार पर बुध जो बैठे हैं वो बैठे हैं 3 डिग्री के, और ऐसी स्थिति में वो कमजोर हो रहे हैं। सूर्य युवा हैं डिग्री में, क्योंकि उनकी स्थिति अच्छी देख रहा हूं। चंद्रमा जो है वो मृतप्राय हो रहे हैं, इस वजह से दिमाग कभी इधर कभी उधर, मतलब बेचैन और अशांत रहे। मंगल जो है वो बाल अवस्था के हैं और बुध भी आपकी कुंडली में बाल अवस्था के, इन दोनों के पास बल नहीं है। तो लग्नेश के पास बल नहीं होने के कारण कई बार चीजें कमजोर हो जाती हैं, चाहे वो स्वास्थ्य को लेकर के हो, चाहे व्यक्तित्व को लेकर के हो, चाहे काम को लेकर के हो, चाहे किसी भी चीज को लेकर के हो। आपके कुंडली के प्रत्येक चीजों का निरीक्षण जब भी करना हो तो सबसे पहले तो आप लग्नेश को ही देखेंगे। तो आपकी कुंडली में गौर करिए तो लग्न तो बली बन रहा है, क्योंकि लग्न में सूर्य और बुध कारक होते हैं, बड़े अच्छे भी होते हैं, और लग्न पे गुरु की दृष्टि भी है, लेकिन उस गुरु को बल नहीं मिल रहा क्योंकि वो पापग्रह के प्रभाव में है। दशमांश कुंडली में आप जरा गौर करिए तो सूर्य मंगल गुरु और शुक्र एक साथ बैठ रहे हैं। धन है, आप उसको सही जगह पे इन्वेस्ट करिए और धन कमाना शुरू करिए। पढ़ाने का काम, होटल का कारोबार, बैंकेट हॉल, मैंने कितनी सारी चीजें बताई, फल का कारोबार, ब्रेड बेकरी का कारोबार, बच्चों से संबंधित जो भी सामान आप खिलौना, लकड़ी, आ, काठ के खिलौने या काठ आ, से संबंधित, लकड़ियों से संबंधित जो भी कारोबार बनता है आप कर सकते हैं। कुछ ऐसे सामग्री की दुकान भी आप कर सकते हैं जो प्रायः विवाह में बनते हो या फिर जहां पे पूजा पाठ की सामग्री भी बेची जाती हो, आप उसके भी दुकान कर सकते हैं। ये चीजें। या फिर सामान्यतः अगर मैं एक बात और भी कह दूं तो आप एक छोटा सा एक क्रॉकरी हाउस भी खोल सकते हैं जहां पे अपने डेली रोजमर्रे के जीवन के जितने भी सामान है क्रमशः वहां मिल सके।
लेकिन वहां पे कील जरूर रखना, शनि का काम जरूर होना चाहिए। मंगल यहाँ ठीक बैठे हैं, दिग्बली हैं, यहाँ भी मंगल जो है वो खराब नहीं बैठे हैं, त्रिकोण में है, यहाँ केंद्र में है, यहाँ पे भी मंगल जो है वो त्रिकोण में जा रहे हैं, तो मंगल की दशा और शुक्र की दशा ठीक जाएगी। इस कुंडली में गुरु की दशा थोड़ी सी कमजोर जा सकती है, क्योंकि गुरु जो है वो अच्छे प्रभाव में नहीं है। इस वजह से यहाँ पे आप लोग जो चार ग्रह देख रहे हैं, गुरु का शनि मंगल राहु केतु के संपर्क में, ये गुरु को कमजोर कर रहे हैं, क्योंकि शनि भी पापक, मंगल भी पापक, राहु भी पापक, केतु भी पापक, तो गुरु का प्रभाव कमजोर हो गया, उसके पापक प्रभाव में वृद्धि हो गई और शुभता में कमजोरी आ गई। इस वजह से ही व्यक्ति कई बार पिता के साथ या माता के साथ कई बार उनके स्वास्थ्य को लेकर के ऊहापोह की स्थिति में होता है, या कई बार उनके स्वास्थ्य में कमजोरी का कारण ये बच्चा स्वयं बच्चा बन जाता है, ऐसी स्थिति दिखती है। अब क्या बताऊं, इस कुंडली में शनि मृतप्राय है, इस वजह से कर्म क्षेत्र कमजोर हो रहा है। अब जरा गौर करिए तो ये कई बार चीजें देखने पे भी बनती हैं कि आपकी कुंडली में दशमेश कैसे हैं। दशम भाव के अधिपति बैठे तो अच्छे हैं, पर ध्यान से समझना वो बारहवें भाव के अधिपति के साथ है। ये कुंडली कहीं ना कहीं ये भी इशारा कर रही है कि व्यक्ति को अपने जन्म स्थान से दूर जाना चाहिए। हालांकि चतुर्थ स्थान के अधिपति केंद्र में बैठ करके सूर्य से देखे जा रहे हैं, जो कि पंचम भाव के अधिपति हैं, तो यश अगर हो सके तो घर पे भी मिले, लेकिन बहुत ज्यादा लाभ आप शनि मंगल राहु केतु की दशा आ रही है, बाहर निकल जाइए। विदेश भाव के अधिपति जन्म कुंडली में अगर लग्नेश के साथ बैठे हो तो व्यक्ति को बाहर जाकर के कोई भी काम कर लेना चाहिए। पुत्र संतति का योग थोड़ा कम देख रहा हूं इनकी कुंडली में, क्योंकि शुक्र कमजोर है, इस वजह से आ, ये बात भी बनती है। अब एक बात और बता दूं, इस कुंडली में धन देर से आता हुआ दिख रहा है, लेकिन चीजें मिलेंगी जरूर, क्योंकि लग्नेश के साथ शनि बैठे तो हैं, लग्नेश के साथ गुरु बैठे हैं, ये सबसे अच्छी बात है। अगर इस कुंडली में मैं दशाओं की चर्चा करूं तो सूर्य की दशा अच्छी जाएगी, चंद्रमा की दशा कमजोर, मन को अशांत और रुग्ण और रोगी बनाने वाली हो सकती है, माता को या स्वयं जातक को। मंगल और बुध की दशाएं 25% का परिणाम इनके पक्ष में करने वाली होंगी। बुध के बाद अगर गुरु की बात करता हूं और शुक्र की, तो गुरु की दशा जातक को सिखाने वाली, अनुभव प्राप्त कराने वाली और 50% का परिणाम, मतलब आधा परिणाम, भाग्य का फल आधा मिल रहा है। इस वजह से भाग्य के कारक देवगुरु बृहस्पति अपने घर में गुरुवार के दिन या पूर्णमासी का व्रत शुरू करिए, या अगर हो सके तो एकादशी का व्रत, या आसपास कोई मंदिर हो तो उसको उठा लीजिए कि मैं इसके धोने का काम शुरू करता हूं, ये काम आप कर सकते हैं। शनि मृतप्राय है, इस वजह से काम देर से चालू होगा, ऐसी संभावनाएं दिख रही हैं। दशमांश कुंडली में अगर मैं देख रहा हूं तो डिटेन चार्ट में लग्न में सूर्य और मंगल का बैठना, फर्नीचर और लकड़ियों का कारोबार बिल्कुल सेट है, या फिर बिजली का कारोबार भी आप कर सकते हैं। लेकिन केतु है तो अगर हो सके तो किसी ऐसे कंपनी से भी आप बात कर सकते हैं जो नेटवर्क के क्षेत्र में काम करती हो, अपने घर में या अपने घर के आसपास अपनी जमीन में नेटवर्क लगा दीजिए, वो टावर जो लगता है धन कमाते रहिए, आपको वहां से भी नौकरी मिल जाएगी। कुछ ऐसे क्षेत्र में marketing का काम, सामान को बेचना आप अच्छे तरीके से जान सकते हैं, आपके पास वो गुण है, तो ये स्थिति बनती है। ये मंगल है।
और दरअसल मंगल से जो लोग प्रभावित होते हैं वो थोड़े अधैर्यशील होते हैं, धैर्य उनके पास कम होता है और वो अपनी धुन में लगे रहते हैं, पर वो आसपास देखते नहीं है कई बार कि मुझे क्या करना चाहिए। ऐसी स्थिति है। और एक बात बताऊं, एक बात बताता हूं, हमारा जरा निकट से बैठ के देखना, समझना इस चीज को। आप जो मांगते हैं भगवान से वो नहीं मिलता कई बार, और बिन मांगे जब मिल जाए तो उसमें आसक्ति भी नहीं होती और उसके लिए आपको तड़पना भी नहीं होता और उसके लिए आप उसके गुलाम भी नहीं बनते। इस वजह से मांगना तो बंद ही कर देना चाहिए। मांगिए मत, बस करते ही जाइए। विचार भी ना करिए कि मुझे ये करने से ये चीज मिलेगा। जैसे ही आपके दिमाग में ये विचार आता है कि मेरे ये रत्न बेचे जाएंगे तो मुझे पैसे मिलेंगे, उसी समय से वो ग्राहक आपसे दूर चला जाता है। जैसे ही आपके दिमाग में ये बात आता है, ये बात आ जाती है कि ये मैं करूंगा तो ये मुझे मिल जाएगा, वैसे ही वो चीज आपसे दूर चली जाती है। तो दूर नहीं जाने देना, निकट लाना है ना, तो ये काम करना होगा। आप कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।